मसल बिल्डिंग को थेज़ करने के लिए और एक्सरसाइज के दौरान अमेजिंग पंप के लिए एक बहुत बढ़िया टेक्नीक में आपको बताता हूँ जिस भी मसल में स्पोस करो कि आपको एक्सरसाइज करते हैं पंप अच्छे से फील नहीं होता उसमें फील करने के लिए क्या करना अपने उस बॉड़ी पार्ट की में एक्सरसाइज करने से पहले उसको प्री एक्सरसाइज करना है वो कैसे करते हैं उस बॉड़ी पार्ट की कोई आइसलेशन एक्सरसाइज हम करेंगे बहुत लाइट वेट के साथ For example, अभी मैं अपने shoulders को pre-exhaust करूँगा, कैसे? इस तरह से मैं बिलकुल light weight के साथ एक later raises, cable के साथ later raises लगाऊँगा जितने मुझसे reps लगते हैं maximum और जब मेरे shoulders close to failure होंगे तब मैं अपने shoulders की जो main exercise है जो के है overhead press, उसके उपर जाऊँगा और बिना rest लिए shoulder press perform करूँगा इस technique को effectively use करने के लिए ने दो बाते अपने दिमाग में रखना पहली बात कि जो pre-exhaust वाला हमने set लगा है वो हमने सिर्फ first set से पहले लगाना बाद में लगाना दूसी चीज, विछले कुछ वीडियो से मैं आपको जो advanced techniques बता रहा हूँ वो कुछ time के लिए ही आप use करते हो तीन-चर हफतों के लिए उसके बाद आप use करने उनको बंद कर देते है